आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपको IGNOU में एडमिशन कैसे करना है जुलाई 2024 सेशन के लिए। तो पूरा प्रोसेस देखेंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, कितनी फीस लगने वाली है आपकी और अप्लाई कैसे करना है, पूरा ऑनलाइन प्रोसेस भी देखेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट की वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपने गूगल में आना है और जहां पर टाइप करना है IGNOU बैंक। आपके सामने ये एक वेबसाइट ओपन हो जाती है, IGNOU bank solve assignment guess paper like this. तो इस वेबसाइट को आपने ओपन कर लेना है, जहां पर क्लिक करना है। तो आपके सामने ये वेबसाइट ओपन हो चुकी है और आपको जहां पे नोटिफिकेशन आता है कि टेलीग्राम और व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन आता है कि अगर आप ज्वाइन होना चाहते हैं और IGNOU के लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं, व्हाट्सएप जहां टेलीग्राम के ऊपर डायरेक्ट अपडेट पाना चाहते हैं, तो इनमें से आप किसी एक को ज्वाइन कर सकते हैं। जहां दोनों को करना चाहते हैं दोनों को कर सकते हैं। और उसके बाद जहां पे क्रॉस पे क्लिक कर देना है। इस पेज को थोड़ा ऊपर करेंगे, जहां पे आता है आपको IGNOU Admission ओपन, जहां पर आपको क्लिक कर देना है। और जहां फिर आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे, जहां पर भी आपको देखने को मिलेगा IGNOU Admission, जहां पर भी क्लिक कर सकते हैं। और जहां पर भी आपको एक नोटिफिकेशन मिल रहा है तो आप जहां पर भी क्लिक कर सकते हैं, इनमें से किसी एक पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए हम इस पर क्लिक कर लेते हैं। तो आपके सामने एक नेक्स्ट पेज आता है, जहां पर पूरा डिटेल में बताया हुआ है कि आपकी क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाला है, क्या क्या फीस स्ट्रक्चर रहने वाला है। तो don't worry, हम इस वीडियो में पूरा बात करेंगे और पूरा प्रोसेस भी बताएंगे। आप पूरा वीडियो देखिए। और जहां पर आप देखेंगे, जहां पे IGNOU Admission ये वाला ओवरव्यू आता है, इसके नीचे ये एक टेबल आता है। तो जहां पर आपको एक ध्यान देने वाली बात है कि अगर आप ओडीएल प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो जहां पर इस लिंक पर क्लिक करेंगे। अगर आप ऑनलाइन प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो इस लिंक पर क्लिक करेंगे। तो पहले आप कंफर्म कर लीजिए कि आपने ओडीएल के लिए करना है। ओडीएल का मतलब कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग जो प्रोग्राम्स हैं उनके लिए अप्लाई करना है, या फिर ऑनलाइन प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई करना है। तो दोनों का प्रोसेस बिल्कुल सेम टू सेम है, सिमिलर ही है। और दोनों का जो पोर्टल का ओवरव्यू और डिस्प्ले देखने को मिलता है वो भी as it is same to same देखने को मिलता है, सिर्फ और सिर्फ यूआरएल का ही डिफरेंट देखने को मिलता है। मैं दोनों को वन बाय वन करके ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि जहाँ पर आपको क्या-क्या ध्यान में रखना होता है, ताकि आपको पता चले कि आप ओडीएल के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर ऑनलाइन के लिए अप्लाई कर रहे हैं। तो ये मैं पहले लिंक पे क्लिक करता हूँ और इसके साथ ये दूसरा लिंक है जहाँ पर भी क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हैं ये जो लिंक है जहाँ पे आप देखेंगे इस लिंक का जो यूआरएल है, मेरे कर्सर को फॉलो करें, IGNOU I O P dot Samarth dot E D U dot in. तो ये आई ओ पी ये ऑनलाइन प्रोग्राम का पोर्टल है। और ये देखेंगे IGNOU admission dot Samarth education dot in. तो ये जो पोर्टल है तो ये है ओडीएल प्रोग्राम के लिए। तो बस इतना ही फर्क है। बाकी आप देखेंगे ये डैशबोर्ड में जहाँ पे आपको अकाउंट वगैरह क्रिएट करना है, और इसके साथ जहाँ पर भी ये देखने को मिलेगा कि welcome to ODL programs students like, और जहाँ पर देखेंगे कि ये वेलकम टू ऑनलाइन प्रोग्राम्स, ठीक है। तो बस इतना सा फर्क है, बाकी आपको portal as it is similar वगैरह देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं कि जो एडमिशन की लास्ट डेट है वो क्या है। तो जो ओडीएल है और जो ऑनलाइन प्रोग्राम के दोनों की लास्ट डेट है थर्टी जून 2024। तो 30 जून 2024 इसकी लास्ट डेट है एप्लीकेशन की। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, आप जहां पर नीचे इंस्ट्रक्शन वगैरह पढ़ सकते हैं, क्या क्या आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह लगने वाले हैं, जहां पर साफ साफ डिटेल में बताया हुआ है, तो जहां से भी आप पढ़ सकते हैं। और फिलहाल तो मैं इस वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस ए टू जेड बताने वाला हूं, तो अगर आप हमारे पूरा वीडियो देख लेते हैं तो फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम और कन्फ्यूजन नहीं रहने वाला है। तो चलिए हम एक पोर्टल के ऊपर रजिस्टर कर लेते हैं और उसके बाद आपको आगे बताते हैं कि आपको एडमिशन कैसे करना है। तो देखिए जहाँ पे ऑनलाइन प्रोग्राम है और एक ओडीएल प्रोग्राम का है। हम जो ओडीएल का पोर्टल है इसके ऊपर रजिस्टर करते हैं। अगर आप ऑनलाइन के ऊपर करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। दोनों का जो एडमिशन प्रोसेस है बिल्कुल सेम टू सेम है। तो मैं ओडीएल के लिए आपको अप्लाई करके बताता हूँ। जहाँ पे हम इसको क्रॉस कर देते हैं, जहाँ पर आप देखेंगे जहाँ पे है click here for new registration, right. तो जहाँ पर आपको न्यू रजिस्टर करने के लिए जहाँ पे सबसे पहले आपको एक यूजर आईडी और पासवर्ड बनाना रहता है। तो जहाँ पर आपको क्लिक करना है click here for new registration, जहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नेक्स्ट पेज आता है जहाँ पर आपको एक यूजर नेम देना है। यूजर नेम आपको ऐसा यूजर नेम देना है कि जो कि पहले रजिस्टर नहीं हो और आपको याद रहे कि आपका जो यूजर नेम है क्या है, ताकि आपको बाद में अगर IGNOU का आईडी कार्ड वगैरह डाउनलोड करना रहेगा तो आपको आसानी हो जाएगी कि आपका यूजर नेम और पासवर्ड क्या है। तो ये आपको याद रखने की जरूरी रहती है। और इसके बाद नीचे आता है एप्लीकेंट नेम, तो जहां पर आपको अपना नाम फुल नेम डाल देना है, जैसे कि आपकी एजुकेशन डॉक्यूमेंट्स के ऊपर होता है, वो चाहे टेंथ और ट्वेल्थ की कोई भी मार्कशीट हो आपकी। और इसके साथ आपने एक ईमेल एड्रेस डालना है और उसी ईमेल एड्रेस को जहां पर कंफर्म करना है और आपने एक जहां पर एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड सेट करना है और जहां पर उस पासवर्ड को कंफर्म कर देना है। जहां पर आपको एक मोबाइल नंबर रजिस्टर करना है, मोबाइल नंबर डालना है और उसी मोबाइल नंबर को जहां पर कंफर्म कर देना है। और जहां पर जो कैप्चे आपको शो होते हैं इनको यहां पर डाल के और रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। तो चलिए मैं इनको कर देता हूं और उसके बाद आगे देखते हैं। और जहां रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। जैसे रजिस्टर पे क्लिक किया आप देख सकते हैं हमें एक पॉपअप आ गया, your account is successfully created, please log in. आपने जो यूजर नेम बनाया था वो यूजर नेम जहां पर डालेंगे और जहां पर जो पासवर्ड बनाया था वो पासवर्ड लगाएंगे और ये जो कैप्चा शो होता है इसको जहां पर लगाएंगे और जहां पे लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। तो चलिए मैं इसको लगा लेता हूं और लॉगिन पे क्लिक करेंगे। आपके सामने एक नेक्स्ट पेज आता है जो कि इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है। ये आपको बिल्कुल ध्यान में रखनी है कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स वगैरह सबसे पहले रेडी करके रखने हैं। तो देखिए सबसे पहले आपके पास एक फ़ोटो होना चाहिए, पासवर्ड फोटो होना चाहिए जिसका साइज 100 केबी से कम होना चाहिए। आपके सिग्नेचर होना चाहिए, इनका साइज भी 100 केबी से कम होना चाहिए। और जो रिलेवेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो मार्कशीट है उनका भी 200 केबी से साइज कम होना चाहिए। और इसके साथ अगर आप एस सी, एस टी और ओबीसी कैटेगरी के अंडर फॉलो करते हैं तो आपका ये सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। अगर ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास हैं तो आप I have read the important instruction जहां पर क्लिक करेंगे, चेक करेंगे।
और ये आपको आगे सबमिट का बटन देखने को मिलता है, सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो एक एडमिशन का फॉर्म ओपन हो जाता है, जिसको आपने आठ स्टेप में कंप्लीट करके अपना एडमिशन कंफर्म करना होता है। तो अगर आप इनमें से कोई भी गलती करते हैं, मिस्टेक करते हैं, तो डेफिनेटली आपका जो एडमिशन है वो रिजेक्ट हो जाता है और फिर आपको रीजनल सेंटर के चक्कर काटना पड़ सकते हैं। तो मेक श्योर करें कि आपका जो डिटेल्स है जहां पर बिल्कुल सही सही और प्रॉपर डालें। अगर आपको नहीं समझ आता है तो आप इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख सकते हैं बिना स्किप करे हुए, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। आप जैसे एडमिशन के लिए अप्लाई करेंगे तो विद इन सेवन डेज के अंदर अंदर आपका एडमिशन कंफर्म हो जाएगा। तो जहां पर आपका आता है फुल नेम, मेरे कर्सर को फॉलो करें। मैंने ये डेमो पर्पस के लिए अरजेश सिंह नाम रखा हुआ है। आपका जो नाम है एज पर एजुकेशन रिकॉर्ड, तो वो नाम आप जहां पर डाल देंगे। जहां पर अपनी मदर का नाम डालेंगे, मैं जहां पर एक डेमो पर्पस के लिए इसको सिलेक्ट कर लेता हूं। और उसके बाद जहां पे गार्डन नेम डालेंगे कि आप किस मदर फादर और हस्बैंड रखना चाहते हैं, तो आप जहां पे फादर भी सिलेक्ट कर सकते हैं, जो फादर नेम है उसको आप जहां पर सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद नेक्स्ट वन आता है जहां पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालनी है, जो कि आपकी डेट ऑफ बर्थ है अकॉर्डिंग टू डॉक्यूमेंट्स। तो जहां पर आपने डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है, जहां पे आप क्लिक करेंगे तो जहां पर आपको सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करना रहता है कि आप किस ईयर का डेट ऑफ बर्थ है। तो जहां पर बहुत सारे ईयर्स वगैरह आपको मिलने देखने को मिल जाते हैं, जहां पर आपका जो ईयर्स है डेट ऑफ ईयर वो आपने जहां से सिलेक्ट करना है। मैं डेमो पर्पस के लिए किसी एक ईयर को सिलेक्ट कर लेता हूं, आपने अपने अकॉर्डिंग सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं 2004 इसको सिलेक्ट कर लेता हूं और मैं कोई भी डेट जहां पर सिलेक्ट कर लेता हूं। तो आपने सही से अपनी जहां पे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। जहां पर जो आपकी कैटेगरी है वो आपने जहां पर कैटेगरी सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे कि मैंने बताया आपको एस सी, एस टी और ओ बी सी वाले जो है इनके लिए अलग से कैटेगरी स्पेसिफिक कैटेगरी है, तो इनका जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो भी अपलोड करना रहेगा। अगर आप जनरल कैटेगरी में फॉलो करते हैं तो आप जनरल सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके नेक्स्ट आता है कि आपका जेंडर, अगर आप फीमेल हैं तो फीमेल सेलेक्ट करें, ट्रांसजेंडर एंड मेल, तो आपका जो भी जेंडर है उसको सिलेक्ट करें। उसके बाद जो आपका सिटीजन है लाइक इंडियन, और उसके बाद टेरिटरी आपकी कौन सी है, रूरल, अर्बन, ट्रेवल जो भी है आपकी इनमें से वो आप सिलेक्ट करेंगे। और इसके बाद नेक्स्ट माइनॉरिटी आप सिलेक्ट करेंगे, जैस नो में क्लिक करेंगे। और उसके बाद आपका जहां पर रिलीजन पूछा जाता है कि आप हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, जैन, बुद्धिस्ट, जो भी इनमें से आपका है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद मैरिटल स्टेटस चेक चेक करेंगे कि जहां पे आप सिंगल और मैरिड इनमें से आपका जो भी है वो सिलेक्ट करेंगे। सोशल स्टेटस अगर इनमें से कोई है तो आप सिलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज नॉट एप्लीकेबल इसको सिलेक्ट करेंगे।
नेक्स्ट वन आपकी ईमेल आईडी आ जाती है जो कि आपने रजिस्टर करी थी, और मोबाइल नंबर आ जाता है जो कि आपने रजिस्टर करा था। और इसके साथ अल्टरनेट ईमेल आईडी और अल्टरनेट मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। और इसके बाद अदर डिटेल में जाएंगे जहाँ पे पर्सनल डिसेबिलिटी, अगर आपकी कोई पर्सनल डिसेबिलिटी है तो आप जहाँ पे उसे चेक कर सकते हैं, अदरवाइज जहाँ पे नो पे सेलेक्ट करेंगे। एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, अगर आप एम्प्लॉय हैं तो आप एम्प्लॉयमेंट रख सकते हैं, अदरवाइज अनएम्प्लॉय पे क्लिक कर दीजिए। और नेक्स्ट वन है कि अगर आप स्कॉलरशिप वगैरह कहीं से आपको मिली है तो वो आप अमाउंट वगैरह सेलेक्ट करके जहाँ पर डाल सकते हैं। तो जहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। और ये जो स्कॉलरशिप डिटेल है दिस इज नॉट कंपलसरी, ये कंपलसरी नहीं है। यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। आपके सामने जो ओवरव्यू देखने को मिलता है, जो आप, जो कि आपने पर्सनल डिटेल फिलअप करी है, क्या क्या डिटेल डाली हुई है वो आपको जहाँ पर देखने को मिलती है। अगर इनमें से कोई भी आपको मिस्टेक हो चुकी है तो आप एडिट पे क्लिक करके इसको दोबारा से एडिट कर सकते हैं, अदरवाइज अगर सही है तो आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है प्रोग्राम डिटेल, जहां पर आपने प्रोग्राम सेलेक्ट करना है कि आप किस प्रोग्राम में एडमिशन कराना चाहते हैं। तो सबसे पहले आता है प्रोग्राम टाइप, जहां पर अपना प्रोग्राम टाइप सेलेक्ट करिए कि आपने किस प्रोग्राम में एडमिशन करना है, bachelor degree, certificate, diploma, master, post graduation diploma, और उसी के अकॉर्डिंग जो आपके वैलिड डॉक्यूमेंट्स हैं वो सबमिट करने रहते हैं। जैसे कि अगर आप मास्टर के लिए अप्लाई करते हैं तो फिर आपको ग्रेजुएशन की जो मार्कशीट है, बैचलर डिग्री की मार्कशीट है, वो भी अपलोड करना रहती है। अगर आप बैचलर के लिए अप्लाई करते हैं तो फिर आपके जो ट्वेल्थ के अकॉर्डिंग हो जाएगा। तो मैं जहाँ पर बैचलर क्लिक कर लेता हूँ। और उसके बाद आता है मोड ऑफ स्टडी, और किस मोड में आप स्टडी करना चाहते हैं। तो मैंने आपको बताया कि एक मोड रहता है ओडीएल और एक रहता है ऑनलाइन मोड। तो दोनों के लिए पोर्टल डिफरेंट हो चुका है, तो इसलिए जहां पर आपको ओडीएल ही देखने को मिलेगा। नेक्स्ट वन आता है सेलेक्ट प्रोग्राम इनरोलमेंट। तो जहां पर आप किस प्रोग्राम में एडमिशन करना चाहते हैं वो आपको जहां पर प्रोग्राम्स देखने को मिलते हैं। इनमें से जिस भी प्रोग्राम में आपने एडमिशन करना है उस प्रोग्राम को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं जहां पर बीबीए जहां पर इसको सिलेक्ट कर लेता हूं, बैचलर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेटर। आपने अपने अकॉर्डिंग जो भी आप प्रोग्राम रखना चाहते हैं, जैसे बी एल आई एस है और भी जहां पर बहुत सारे प्रोग्राम्स देखने को मिलते हैं, तो इनमें से जो भी आपको जिस प्रोग्राम में एडमिशन करना है उस प्रोग्राम को सिलेक्ट कर लीजिए। चलिए मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद नेक्स्ट आता है रीजनल कोड ऑफ एडमिशन। तो जो भी आपका रीजनल सेंटर रखना चाहते हैं तो वो आप रीजनल कोड के अकॉर्डिंग रख सकते हैं, जहाँ पे आपको रीजनल कोड सिलेक्ट करना रहता है, विद रीजनल सेंटर के साथ आता है देखने को। तो जो भी आपका रीजनल सेंटर है वो आपने जहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आता है कि स्टडी सेंटर, उस रीजनल सेंटर के अंडर जितने भी सारे स्टडी सेंटर होंगे वो आपको देखने को मिलेंगे और इनमें से आपने जो रखना है उसको आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आता है नीचे मीडियम, जहां पर आपको दो मीडियम मिलते हैं, हिंदी और इंग्लिश। इनमें से जो जिस भी मीडियम में आप रीड करना चाहते हैं वो आप मीडियम सेलेक्ट कर सकते हैं।
और अगर आप पहले से IGNOU में कोई स्टूडेंट हैं, किसी प्रोग्राम में रजिस्टर करा है, तो जस्ट करके वहाँ पर आप बहुत सारी डिटेल डाल सकते हैं, अदरवाइज आप नो पे क्लिक करके सबमिट पे क्लिक कर देंगे। आपके सामने वही प्रीव्यू पेज आ जाता है। अगर डिटेल सही है तो नेक्स्ट कर दीजिए, अदरवाइज एडिट पे क्लिक करके सही कर लीजिए। तो नेक्स्ट पे क्लिक कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है क्वालिफिकेशन डिटेल की आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो क्या है। तो रेलेवेंट क्वालिफिकेशन है जहां पर टेन प्लस टू होना चाहिए, क्योंकि हम बैचलर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो टेन प्लस टू होना कंपलसरी है। तो उसके बाद आपने जो आपके जो मेन सब्जेक्ट हैं वो क्या क्या है, तो इनमें से आप जो भी मेन सब्जेक्ट हैं उनको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं कोई भी जहाँ से सब्जेक्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ। और उसके बाद आता है ईयर ऑफ पासिंग कि आपने जो लाइक ट्वेल्थ आपने किस ईयर में पास करी हुई है, तो वो जहाँ पे आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। मैं इसको 2023 से सिलेक्ट कर लेता हूँ, चलिए 24 से सिलेक्ट कर लेते हैं। और उसके बाद आता है डिवीजन, किस डिवीजन का मार्क्स आए हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड और जहाँ सिर्फ पास हुए, तो आप, आपकी जो डिवीजन है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। आपके कितने मार्क्स, कितने परसेंट मार्क्स आए हैं वो यहाँ पर आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। बोर्ड कोड, जिस बोर्ड से आपने ट्वेल्थ करी हुई है उस बोर्ड के आप जहाँ पर सिलेक्शन करेंगे। अगर जहाँ पर आपका बोर्ड नहीं देखने को मिलता है तो आपका जो लास्ट में आता है not listed in this board, तो इस लिस्ट को आप क्लिक करके रख सकते हैं। तो हम जहाँ से कोई एक बोर्ड सेलेक्ट कर लेते हैं, आपका जो बोर्ड है आपने वो बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आता है रोल नंबर, तो जो आपका ट्वेल्थ का रोल नंबर था उसको सिलेक्ट कर लेंगे। मैंने एग्जांपल के लिए इसको सिलेक्ट कर लिया और उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना। आपकी सारी डिटेल प्रीव्यू होती है, इसको आपने ध्यान से चेक करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आपके जो कोर्सेज रहने वाले हैं जो आपने ग्रेजुएशन में पढ़ने हैं, यानी कि फर्स्ट ईयर, ये फर्स्ट सेमेस्टर के और ये सेकंड सेमेस्टर के, तो वो आपको जहाँ पर देखने को मिलते हैं तीन और तीन, जहाँ के तीन और ये चार कंपलसरी हैं। इनमें से आपको एक सब्जेक्ट सेलेक्ट करना है ये दो ऑप्शंस में से। तो इनमें से जो भी आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देंगे। तो इनमें से हो सकता है कि आप, अगर आपका कोई और प्रोग्राम है तो वहाँ पर आपकी दो सिलेक्शन हो सकती है, तीन सिलेक्शन हो सकती है और कुछ आपको कंपलसरी देखने को मिलेंगे। तो उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। आपको ये सारी डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिलती है कि आपके कौन कौन से सब्जेक्ट हैं और आपके कितने क्रेडिट्स बन रहे हैं, कितने जो कोर्स कोड हैं वो कंपलसरी हैं, कितने कोर्स कंपलसरी हैं और कितने इलेक्टिव हैं। जैसे कि हमारे केस में अभी एक ही इलेक्टिव है और बाकी के कंपलसरी हैं। अगर ये सारा सही है डिटेल तो फिर आप नेक्स्ट कर दीजिए, अदरवाइज आप एडिट पे क्लिक करके इसे एडिट कर सकते हैं। तो हम इसे नेक्स्ट पे क्लिक कर देते हैं। नेक्स्ट आता है करस्पॉन्डिंग डिटेल, तो जहां पर आपकी जो डिटेल है वो फिलअप करनी है, लाइक पोस्टल एड्रेस वगैरह फिल करना है ताकि आपका जो स्टडी मटेरियल वगैरह रहने वाला है वो आपके रजिस्टर्ड एड्रेस पे सेंड कर दिए जाए। तो चलिए जहाँ पे हम कोई भी डिटेल जहाँ पे डाल देते हैं एज ए एग्जांपल के लिए। और उसके बाद नेक्स्ट आता है जहाँ पोस्टल कोड सेलेक्ट करना है कि आपका कौन सा पोस्ट ऑफिस है, जहाँ पे मैं कोई भी एक पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट कर लीजिए और सबमिट पे क्लिक कर दिया। आपका पोस्टल एड्रेस वगैरह सही है डिटेल तो आप नेक्स्ट कर देंगे, अदरवाइज एडिट पे क्लिक करके इसको प्रीव्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट वन आता है जी अपलोड डॉक्यूमेंट। तो आपने जहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट करने रहते हैं कि जो भी आपके डॉक्यूमेंट रहने वाले हैं, जैसे कि हमारा बैचलर डिग्री के लिए हम अप्लाई करें तो हमारा जो मेन डॉक्यूमेंट है वो टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट, इसका साथ कोई डिप्लोमा वगैरह है वो भी अपलोड कर सकते हैं, और मेन है सिग्नेचर और फोटो, राइट। तो ये सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। और फोटो के लिए हम फोटो पे क्लिक करेंगे। तो मैंने आपको बता दिया कि आपने क्या हंड्रेड के बी का आपने एक साइज बना लेना है, हंड्रेड के बी से कम का और दस के बी से ऊपर का, और जे पी जी जहाँ जे पी ई जी फॉर्मेट में होना चाहिए, और इसको आप अपलोड कर लीजिए। तो हमारा थर्टी फाइव के बी का है और स्टार्ट अपलोडिंग पे क्लिक करेंगे तो हमारा अपलोड हो जाएगा। तो मैंने डेमो के लिए एक फ़ोटो अपलोड कर दिया और सिग्नेचर भी मैं एज ए फ़ोटो को ही अपलोड कर दूंगा, क्योंकि हमने कोई सिग्नेचर वगैरह अभी बनाए नहीं है। और ये हमारा जो एडमिशन पर्पस है ये सिर्फ और सिर्फ डेमो पर्पस के लिए है। तो हम जहाँ पे एक फ़ोटो को ही एडिट करके स्टार्ट अपलोडिंग पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है मार्कशीट। तो मैट्रिक की मार्कशीट, जहाँ पे आपको टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है और जो आपका साइज है टेन टू टू हंड्रेड के बी के अंडर होना चाहिए, और जो आपका फॉर्मेट है वो आपको ये देखने को मिलता है। तो जहां पर सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करेंगे और जिस फाइल को आपने अपलोड करना है उस फाइल को सिलेक्ट करके अपलोड करेंगे। तो मैंने डेमो पर्पस के लिए एक जहां पर एक अपलोड कर लिया डॉक्यूमेंट, बट जहां पर आपने टेंथ की मार्कशीट अपलोड करनी है, जहां पर ट्वेल्थ की करनी है, तो चलिए मैं ट्वेल्थ के लिए अप्लाई कर लेता हूं जहां पर, तो मैं इसको अपलोड कर देता हूं। स्टार्ट अपलोडिंग, तो ये भी अपलोड हो चुका है। और बाकी अगर आपके पास कोई और डिप्लोमा वगैरह है वो भी आप जहां से अपलोड कर सकते हैं। और अगर आप मास्टर डिग्री के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो फिर आपका जो ग्रेजुएशन और प्रोविजनल्स वगैरह रहने वाले हैं वो भी आपको अपलोड करना रहते हैं। तो चलिए हम जहाँ पर हमारे डॉक्यूमेंट अपलोड हो चुके हैं उसके बाद हम जहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। तो ध्यान दें जहाँ पर जो आपका फोटो, सिग्नेचर, मैट्रिक की मार्कशीट और टेन प्लस टू की मार्कशीट, ये दोनों मार्कशीट और सिग्नेचर और फोटो ये सारे सारे अपलोड करना जरूरी है। और ध्यान दें जो आप फोटो अपलोड करें इसको पासवर्ड साइज में ही फोटो अपलोड करना है, और जो सिग्नेचर हैं इनको भी क्रॉप करके आपने प्रॉपर सिग्नेचर अपलोड करने हैं। और बाकी भी की जो टेंथ और ट्वेल्थ की मार्कशीट है इसको भी आपने स्कैन कॉपी ही अपलोड करनी है, ब्लर नहीं होना चाहिए। अगर ब्लर होते हैं तो फिर आपकी एडमिशन रिजेक्ट हो जाएगी, ये आपने ध्यान देना है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पेज आता है प्रीव्यू पेज की आपने कितनी सारी डिटेल वगैरह डाली हुई है वो आपको इस पेज के ऊपर देखने को मिलता है सारी सेक्शंस में। अगर इनमें से कोई भी सेक्शन आपका गलत हो चुका है तो modify this section, modify this section, in section पे मॉडिफाई पे क्लिक करके उस सेक्शन को आप मॉडिफाई कर सकते हैं। तो अगर सब कुछ सही है तो आपको जहाँ पर नीचे आता है कि फोटो सिग्नेचर जो भी आपने अपलोड करे डॉक्यूमेंट वो आपको प्रीव्यू करने को मिलता है। तो आप प्रीव्यू पे क्लिक करके उन डॉक्यूमेंट को प्रीव्यू भी कर सकते हैं, कहीं रॉन्ग डॉक्यूमेंट अपलोड तो नहीं हो चुका है। और उसके बाद नेक्स्ट आता है कि आपकी जो टोटल फी है वो आपको देखने को मिलती है। जैसे कि हमारे केस में बीबीए की जो फी है वो दस हज़ार पाँच सौ है, यानी कि दस हज़ार की ये फी है और इसके साथ टू हंड्रेड की रजिस्ट्रेशन फीस है डेवलपमेंट फीस है और थ्री हंड्रेड रजिस्ट्रेशन फीस है। तो टोटल फीस है दस हज़ार पाँच सौ। और अगर आपका कोई और प्रोग्राम है तो अलग अलग प्रोग्राम की अलग अलग फीस होती है। और ये बीबीए की फीस है क्योंकि हमने जहाँ पर अप्लाई करा था बीबीए के लिए, एग्जाम्पल के लिए, राइट। और उसके बाद आपने क्या करना है, इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, I agree पे क्लिक करना है, accept and proceed for payment, और इसको आपने इस बटन पे क्लिक करना है। और जो आपके पास सामने एक पॉपअप आता है कि अगर आप फीस सबमिट करना चाहते हैं तो एक बार आपने क्लिक कर दिया, उसके बाद आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को एडिट वगैरह नहीं कर सकते। तो आपने ध्यान से देख लेना है, जहाँ पर साफ साफ दिया हुआ है और यहाँ पर ध्यान से इसे पढ़ सकते हैं। तो हम इसके ऊपर ओके कर देंगे। जैसे आप ओके करते हैं तो आपके सामने नेक्स्ट पेज आता है जहां पर आपको पेमेंट गेटवे देखने को मिलता है। तो पहले जहां पर पेमेंट गेटवे दो होते थे, अब एक ही पेमेंट गेटवे देखने को मिलता है। तो हम इस go to payment gateway one जहां पर आपको क्लिक कर देना है। और उसके बाद आता है do not refresh the page. और उसके बाद ये एक एच डी एफ सी का पेमेंट गेटवे ओपन हो चुका है। जरूरी नहीं है कि आपके पास एच डी एफ सी का बैंक होना चाहिए, बैंक अकाउंट होना चाहिए, डेबिट कार्ड होना चाहिए, क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। अगर आपके पास किसी भी बैंक का डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग यूज करते हैं तो जहां से आप पेमेंट कर सकते हैं। बस यहाँ पर आपकी जो सिलेक्शन वगैरह रहती है वो आपको सही से करनी रहती है। जैसे कि पे विद किसके साथ पे करना चाहते हैं, अगर आपके पास एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड है इसको सिलेक्ट करेंगे, अगर एच डी एफ सी का डेबिट कार्ड है इसको सिलेक्ट करेंगे, अगर बाकी बैंक का क्रेडिट कार्ड है इसको सिलेक्ट करेंगे, बाकी बैंक का अगर डेबिट कार्ड है इसको सिलेक्ट करेंगे, अगर नेट बैंकिंग के साथ करना चाहते हैं तो नेट बैंकिंग सिलेक्ट करेंगे। और जैसे आपके पेमेंट हो जाते हैं उसके बाद पेमेंट के बाद आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा और उसके बाद विद इन सेवन डेज के अंडर अंडर आपका जो एप्लीकेशन वो अप्रूव हो जाएगा। और उसके बाद आप अपना IGNOU का आईडी कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और जो बुक्स वगैरह है वो आपकी बाई पोस्ट सेंड कर दी जाती है IGNOU की तरफ से। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको जो वीडियो पसंद आया। अगर इस वीडियो के रिलेटेड आपको कोई भी प्रश्न है, क्वेरीज है, डाउट है तो कमेंट करना नहीं भूलें। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।